हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका फिर से आपके अपने चैनल Poonam's tadka kitchen में। आज हम बनाएंगे नवरात्रि स्पेशल पेड़ा। इसके लिए हमने ढाई सौ ग्राम के आसपास हमने मावा ले लिया है। ये हमने घर पे ही रेडी किया है। मावा अगर आपके पास रेडी है तो बस ये दो मिनट की रेसिपी है। तो इसको हम पहले अच्छे से एक बार गरम कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़ा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। आप एक बार ये पेड़े ज़रूर बना के देखिएगा। अगर आपको अच्छी लगे रेसिपी तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती रहती हूँ। तो ये देखिए हमारा मावा अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी मैंने इसमें डाल दिया है, जितना मैंने मावा लिया था उससे आधा मैंने कप चीनी ली थी। ये हमने पिसी हुई चीनी ली है और उससे भी हमने थोड़ा कम ही डाला है इसमें। तो आप आधे कप से थोड़ा कम ही मीठा इसमें हम डालेंगे। तो ये देखिए इतना हमारे लिए परफेक्ट होगा मीठा। अगर इसे ज़्यादा डालेंगे तो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। ये हमने इसमें कुछ बादाम पीस के डाल दिए हैं, इनको हमने थोड़ा सा क्रश किया था। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा जिससे हमारा टेस्ट आ सके। थोड़ा सा हम इसमें इलायची पाउडर भी डाल देंगे टेस्ट के लिए। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप वो पीस कर इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट बन जाएगा। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। ये इलायची का जो फ्लेवर है पेड़े के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम बस थोड़ी देर ही पकाएंगे और उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। अभी हमारे मावे की भुनने की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे किसी दूसरे बर्तन में और उसके बाद इसे हम ठंडा होने देंगे। आधा एक घंटा हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, ये ठंडा हो जाएगा। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से फिर से एक बार बाइंड कर लेंगे और हमारे पेड़े बनाना शुरू करेंगे। इस तरह से हम छोटे छोटे बॉल्स लेंगे और इन्हें इस तरह से हम राउंड राउंड करके और इस तरह से हल्का सा प्रेस करके इस शेप के हमने ये हमारे पेड़े बना के रेडी किए हैं। आप चाहें तो इनको कोई भी शेप दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना फटाफट हमारे पेड़े बन के रेडी हो चुके हैं। अभी हम इनको गार्निश कर देते हैं। अब हम इस पे लगा देंगे ये हमारे काजू। आप चाहें तो बादाम यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी पेड़े बनके हमारे रेडी हो चुके हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इंस्टेंट रेसिपी है ये। आप रेडीमेड khoya यूज़ करेंगे तो बहुत ही जल्दी बनके रेडी होंगे। तो ये देखिए मैं दिखा देती हूँ आपको पास से। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल मत जाइए। तो आप भी बनाइए ये पेड़े और खाइए और खिलाइए सबको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.